दोस्तों, RCB Play-Off के लिए नहीं क्वालिफाई कर पाई तो बुरी तरीके से तूट गई स्मृति मंधाना अब सोसल मीडिया पर उनका एक भावक वीडियो जम कर वाइरल हो रहा है जी हाँ दोस्तों आपको बता दे इस साल के WPL में इस्मृति मंधाना की RCB का प्रदर्शन बेहद ही निरासा जनक रहा था उनकी टीम ने सुरुवाती पांच मुकाबले लगातार हारे और सुरुवाती पांच मुकाबलों में उन्हीं एक भी जीत नसीब नहीं हुई इस सर्मनाख प्रदर्शन के बाद इस्मृति की टीम ने वापसी जरूर की लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी थी RCB ने अपने पिछले मुकाबले जीते जरूर लेकिन UP की जीत से RCB अब WPL से बाहर हो चुकी है जिसके बाद अब इस्मृति मंधाना का एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें वो काफी दूखी नजर आ रही है इस वीडियो में उन्होंने अपने प्रसंसकों से माफी भी मांगी है तो दोस्तों आपको क्या लगता है दिल्ली मुंबई और UP में से इस साल चैंपियन कौन सी टीम बनेगी हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा